Hello everyone, welcome to Academy. I hope आप लोग सब अच्छे होंगे। जो आप लोग की प्रैक्टिस सेट की सीरीज चल रही थी उसका पार्ट टू है। यदि आप लोग पार्ट वन नहीं देखे हैं तो आप लोग चैनल पे जाके देख सकते हैं, उसकी प्लेलिस्ट बना दी गई है। यदि आप लोग सच में अच्छे से तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों से इन 25 प्रश्नों में से कम से कम 20 का जवाब अच्छे से बनना चाहिए। तो अपने आप को चेक कीजिए कि आप लोग की तैयारी कैसी चल रही है और वीडियो को पूरा शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा, नहीं आप लोग बाद में पछता सकते हैं, क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण आप लोग के जो सवाल हैं इस वीडियो में कवर किए जाएंगे, जो आप लोग एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं। साथ ही साथ एक बात और बता दूं, आप लोगों के पास बहुत ही कम टाइम बचा है, तो आप लोग जितना हो सके नंबर आप क्वेश्चन का जो है रिवीजन कीजिए, जितना हो सके आप लोग प्रैक्टिस सेट लगाइए, जितना हो सके आप लोग रिवीजन कीजिए, आप लोग एक्स्ट्रा क्वेश्चन पढ़िए और, और क्वेश्चन नंबर आप क्वेश्चन आप लोग जरूर लगाइएगा। इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप लोग टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर आप लोग को पीडीएफ प्रोवाइड करवा दी। कोई सवाल जवाब हो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं, या आप लोग इंस्टाग्राम पे भी आ सकते हैं। इंस्टाग्राम की लिंक भी इसी वीडियो के नीचे प्रोवाइड करवा दी जाएगी। चलिए आज का पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं। यदि आप लोग से किसी भी सवाल का जवाब बनता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। पहला सवाल आप लोग के सामने है, किस शहर में हुनर हाट के चालीसवें संस्करण का उद्घाटन किया गया है? ऑप्शन है पटना, लखनऊ, मुंबई या इनमें से कोई नहीं। तो बताइए किस शहर में हुनर हाट के चालीसवें संस्करण का उद्घाटन किया गया है? आप लोग सच में अच्छे से तैयारी करना कर रहे हैं या करना चाहते हैं और सिलेक्शन चाहते हैं तो आप लोगों से सभी सवालों का जवाब बनना चाहिए और आप लोग का पता भी चल जाएगा आप लोग किस प्रकार की तैयारी चल रही है, एक प्रकार का टेस्ट भी हो जाएगा। <clears throat> Sorry, चलिए इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी मुंबई। क्या होगा? मुंबई में हुनर हाट चालीसवें संस्करण का उद्घाटन किया गया। ऑप्शन सी आप लोग का सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगला सवाल ले लेते हैं। अगला सवाल है, भारत किस देश के में क्वांटम कंप्यूटिंग पर एक वर्चुअल नेटवर्किंग सेंटर स्थापित करने का निर्णय की घोषणा की गई है? फिनलैंड, चीन, नेपाल या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब जो होगा ये होगा फिनलैंड। आप लोग को और टाइम चाहिए तो वीडियो को रोक भी ले सकते हैं, फिर उसका आंसर कमेंट बॉक्स में लिखना है, फिर आगे बढ़ना है। ठीक है, चलिए अगला सवाल है, सड़क परिवहन एवं राज्य मंत्रालय ने किस पोर्टल को विकसित किया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने किस पोर्टल को विकसित किया है? आप लोग याद रखना है ई डार, यानी ऑप्शन सी आप लोग का सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगला सवाल ले लेते हैं। अगला सवाल है, किस राज्य संगीतकार प्रफुल्ल का हाल ही में निधन हो गया है? किस राज्य के संगीतकार प्रफुल्ल का हाल ही में निधन हो गया है? झारखंड, पंजाब, उड़ीसा या इनमें से कोई नहीं। जो प्रफुल्ल कर थे ये किस राज्य से संबंधित थे?
जो एक प्रसिद्ध संगीतकार थे। आप लोगों को ध्यान रखना है, इसका राइट आंसर होगा उड़ीसा। क्या होगा? उड़ीसा। और एक बात और आप लोगों को बताना चाहता हूँ, हर राज्य के मुख्यमंत्री और राज्यपाल आप लोगों से बनना चाहिए। वो भी क्वेश्चन आप लोग एक या दो क्वेश्चन जरूर आप लोग एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं हर शिफ्ट में। तो चलिए आप लोग से क्वेश्चन ही पूछ लेते हैं। आप लोग को बताना है वर्तमान में उड़ीसा के मुख्यमंत्री यानी सीएम कौन है, कमेंट बॉक्स में बताना। सभी लोग उड़ीसा के मुख्यमंत्री यानी सीएम कौन है वर्तमान में, आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में लिखिए। आप लोग पास बहुत ही कम टाइम बचा है, आप लोग समझ लीजिएगा, जितना हो सके उतना पढ़िए, रिवीजन कीजिए। अगला सवाल है, सिंधु सभ्यता के लोग द्वारा पूजे जाने वाले प्रमुख पुरुष देवता कौन था? ब्रह्मा, विष्णु, आदि शिव या इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही जवाब होगा आदि शिव। क्या होगा? आदि शिव, यानी ऑप्शन सी आप लोग का सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल ले लेते हैं, महावीर स्वामी जैन धर्म के कौन से तीर्थकर थे? I hope सभी लोगों को पता होना चाहिए। ये क्वेश्चन SSC और रेलवे का बहुत ही फेवरेट क्वेश्चन है और बहुत बार पूछा जा चुका है ये क्वेश्चन। आप लोग को बता दूं इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, चौबीसवें तीर्थकर थे। महावीर स्वामी जो है जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकर थे। ठीक है, आप लोग को याद रखना है। और आप लोग को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए जुड़े हैं, अभी जुड़े हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आप लोग एग्जाम से रिलेटेड हर वीडियो प्रोवाइड करवाई जाएगी। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन महात्मा गांधी की साहित्यिक कार्य नहीं है? हिंद स्वराज, इंडियन ओपिनियन, युगांतर या इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी युगांतर। क्या होगा? युगांतर आप लोग का सही जवाब हो जाएगा। चलिए अगला सवाल है, भारत के ग्रैंड ओल्ड मैन के रूप में किसे जाना जाता है? भारत के ग्रैंड ओल्ड मैन के रूप में किसे जाना जाता है? I hope सभी लोगों को पता होगा। ये भी क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसका सही जवाब होगा दादा भाई नौरोजी को ग्रैंड ओल्ड मैन के नाम से जाना जाता है। किसको? दादा भाई नौरोजी को, यानी ऑप्शन सी आप लोग का सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल है, विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य कौन सा है? रामायण, वेद, महाभारत या इनमें से कोई नहीं? इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी महाभारत जो है विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य है। अगला सवाल है, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? बताइए इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? बहुत लोग बच्चे एग्जाम में जल्दीबाजी करते हैं, नहीं पे ध्यान नहीं देते हैं। आप लोग को ऐसा नहीं करना है। क्वेश्चन को आप लोग को ध्यान से पढ़ना है। प्रश्न को ध्यान से पढ़ लेंगे तो ऑप्शन आप लोग एक बार पढ़ेंगे तो आसानी से आंसर निकाल लेंगे। इसका सही जवाब जो होगा ये होगा, आप लोग ध्यान दीजिएगा, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? बताइए।
चलिए इस क्वेश्चन को हम लोग क्या करते हैं, आप लोगों के लिए छोड़ देते हैं आंसर बताने के लिए, होमवर्क के लिए। चलिए इसका आंसर बताइए, नहीं बनेगा तो आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में बताया जाएगा। होमवर्क के लिए आप लोगों से एक क्वेश्चन छोड़ दिया जा रहा है, ठीक है, आप लोग समझ लीजिएगा इसका राइट आंसर क्या होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत में संविधान संशोधन की प्रक्रिया किस देश से ली गई है? भारत में संविधान संशोधन की प्रक्रिया किस देश से ली गई है? अमेरिका, जापान, दक्षिण अफ्रीका या इनमें से कोई नहीं। ध्यान दीजिएगा, संविधान संशोधन की जो प्रक्रिया है यह दक्षिण अफ्रीका से ली गई है। किससे? दक्षिण अफ्रीका से, यानी ऑप्शन सी आप लोग का सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल है, निम्न में से कौन सी विशेषता संघीय सरकार की नहीं है? लचीली संविधान, लिखित संविधान, संविधान की सर्वोच्चता या स्वतंत्र न्यायपालिका। आप लोग ध्यान दीजिएगा, इसका सही जवाब होगा लचीली संविधान, ठीक है। अगला सवाल है, भारत और चीन के बीच कौन सी रेखा का नाम क्या है? यानी भारत और चीन के बीच जो रेखा है उसका क्या नाम है? Option A McMahon, B Durand, C Radcliffe या डी इनमें से कोई नहीं। बताइए। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। दो तीन क्वेश्चन आप लोग के लिए होमवर्क के लिए दिया जाएगा, देखते कितने लोग बता पाते हैं। चलिए ये भी क्वेश्चन आप लोग के लिए होमवर्क के लिए, इसका भी आंसर आप लोग को बताना है। आप लोग को इसका भी आंसर आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में बताया जाएगा। बनेगा तो अच्छी बात है, नहीं तो आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में बताया जाएगा। अगला सवाल है, एशिया में स्थित विश्व का सबसे ऊंचा और बड़ा पठार कौन सा है? एशिया में स्थित विश्व का सबसे ऊंचा और बड़ा पठार कौन सा है? इसका सही जवाब ध्यान दीजिएगा, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए तिब्बत का पठार, यानी ऑप्शन ए आप लोग का सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल लेते हैं, शिवालिक पहाड़ी निम्नलिखित में से किसका हिस्सा है? शिवालिक पहाड़ी निम्नलिखित में से किसका हिस्सा है? इसका सही जवाब हो जाएगा हिमालय का हिस्सा है। किसका है? हिमालय का हिस्सा है, आप लोग को याद रखना है। अगला सवाल है, एनाटॉमी विज्ञान की एक शाखा है जिसमें अध्ययन किया जाता है। यानी प्रश्न को ध्यान से समझिएगा, एनाटॉमी में किसका अध्ययन किया जाता है? एनाटॉमी में आप लोग ध्यान दीजिएगा किसका अध्ययन किया जाता है, ठीक है। इसका सही जवाब होगा जानवर और पौधों की संरचना का अध्ययन किया जाता है। क्या होगा? ऑप्शन ए आप लोग का सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल, लाल रक्त कोशिकाओं को किस रूप में जाना जाता है? लाल रक्त कोशिकाओं को भी किस रूप में जाना जाता है? इसका सही जवाब क्या होगा? ये होगा एरिथ्रोसाइट, यानी ऑप्शन सी आप लोग का सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल है, सोडियम का सही इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा? सोडियम का सही इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा? इसका सही जवाब क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा 281, यानी ऑप्शन ए, ठीक है। अगला सवाल, नहीं, ऑप्शन आप लोग का सी होगा, 281 होगा, ऑप्शन सी। क्या होगा? Option C. अगला सवाल, रूब अल खाली रेगिस्तान कहाँ पर स्थित है? रूब अल खाली, रूब अल खाली रेगिस्तान कहाँ पर स्थित है? ये है आप लोग के सऊदी अरब में। कहाँ पे है? सऊदी अरब में। ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, जिम्नास्टिक खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं? जिम्नास्टिक खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं? आप लोग ध्यान दीजिएगा कितने होते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। जिम्नास्टिक में बताइए, बहुत अच्छा सवाल है। ये भी क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क के लिए छोड़ा जा रहा है, ठीक है। स्पोर्ट्स जीके से है, आप लोग के लिए होमवर्क के लिए है। दो इसमें जो वीडियो बनाया जाता है आप लोग होमवर्क के लिए कुछ दो चार क्वेश्चन डाले जाते हैं जिसमें आप लोग तैयारी देख सकें, ठीक है। अगला सवाल, टिग्रिस नदी के किनारे कौन सा शहर बसा हुआ है? टिग्रिस नदी के किनारे, टिग्रिस नदी के किनारे कौन सा शहर बसा हुआ है? आप लोग ध्यान दीजिएगा, टिग्रिस नदी के किनारे जो है आप लोग का मिस्र शहर बसा हुआ है। ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर होगा। अगला सवाल है, सबसे बड़ी सहायक नदी विश्व में किसका, किसे कहा जाता है? विश्व सबसे बड़ी सहायक नदी विश्व में किसे कहा जाता है? इसका राइट आंसर होगा यमुना नदी जो है विश्व की सबसे बड़ी सहायक नदी है। नहीं नहीं, मेडीरा है अमेजन की। और ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन आप लोग का बी राइट आंसर होगा। क्या होगा? ऑप्शन बी, इंडिया की यमुना है। अगला सवाल, तोरमंडल भू राजस्व सुधारों के लिए उत्तरदायित्व किसके शासनकाल में था? टोडरमल भू राजस्व सुधारों के लिए उत्तरदायी किसके शासन शासनकाल में था? टोडरमल जो था अकबर के शासनकाल में था, ऑप्शन बी। अगला सवाल, महेश दास किसकी उपाधि दी गई थी? महेश दास को किसकी उपाधि दी गई थी? राजा बीरबल की उपाधि दी गई थी, ठीक है, आप लोग ध्यान रखना है। ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा। अगला सवाल है, एनीमिया त्वचा रोग किस विटामिन की कमी से होता है? एनीमिया और त्वचा रोग ये होता है विटामिन बी सेवन की कमी से, ठीक है। अगला सवाल है, भारतीय संविधान भाग ग्यारह में क्या वर्णित है? भारतीय संविधान में ग्यारह में क्या वर्णित है? ये भी क्वेश्चन आप लोग के लिए होमवर्क के लिए है, बताना है आप सभी लोग को। भारतीय संविधान के भाग ग्यारह में क्या वर्णित है। अगला सवाल, राज्यसभा के सभापति भारत में कौन है?
राज्यसभा के सभापति कौन होता है? भारत का उपराष्ट्रपति होता है, यानी ऑप्शन बी आप लोग का सही आंसर होगा। अगला सवाल, बच्चों में प्रोटीन की कमी के कारण होने वाली बीमारियों को नाम किस नाम से जाना जाता है? बच्चों के प्रोटीन की कमी से होने वाले रोग को आप लोग ध्यान मेरेमेस के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन बी आप लोग का सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगला सवाल लेते हैं, कोटा जनजाति भारत के किस राज्य में पाई जाती है? कोटा जनजाति भारत के किस राज्य में पाई जाती है? आप लोगों को ध्यान रखना है, ये तमिलनाडु राज्य में पाई जाती है। ठीक है, ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। तो ये रहे कुछ आप लोग के बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल जो आप लोग एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, और आप लोग जिस भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए वो भी आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।